आपको समय-समय पर मिलता रहे। इस वीडियो में मैं आपको एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देशों के बारे में बताऊंगी, साथ ही साथ कैसे आप अपनी उत्तर पुस्तिका को स्कैन करेंगे और किस तरीके से गूगल फॉर्म को फिल करते हुए अपनी उत्तर पुस्तिका को अपलोड करेंगे। महत्वपूर्ण दिशा निर्देश, जिस दिन भी आपका पेपर होगा उससे संबंधित क्वेश्चन पेपर आपके कॉलेज के कंसर्न्ड व्हाट्सएप ग्रुप्स में भेज दिया जाएगा। इसके अलावा ये question paper SDPG college Panipat की वेबसाइट पर भी उपलब्ध होगा। एसडीपीजी कॉलेज पानीपत की वेबसाइट का एड्रेस है W W W dot S D college Panipat dot O R G. जिन विद्यार्थियों का पेपर सुबह के समय है उनके लिए समय नौ बजकर तीस मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट का है और जिन विद्यार्थियों का पेपर शाम के समय है उनका समय एक बजकर तीस मिनट से चार बजकर पैंतालीस मिनट का है। इसी समय अंतराल में आपने क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना है, आंसर बुक को स्कैन करना है और गूगल फॉर्म में अपने आंसर बुक का स्कैन्ड पीडीएफ अपलोड करके सबमिट करना है। आपके एग्जामिनेशन से related date sheet Kurukshetra university Kurukshetra की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आप चाहें तो अपनी डेट शीट को वहां से भी नोट डाउन कर सकते हैं। इसके अलावा कॉलेज के कंसर्न्ड व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी डेट शीट को पोस्ट कर दिया जाएगा। आप चाहें तो वहां से भी नोट डाउन कर सकते हैं। आपके एग्जामिनेशन को कॉलेज के टीचर्स गूगल मीट ऐप से सुपरवाइज करेंगे, जिसके लिए आपको ये सुनिश्चित करना है कि आपके पास गूगल मीट ऐप इंस्टॉल हो और उसमें इंटरनेट कनेक्शन जो है वो सुनिश्चित रहे। इसके अलावा इससे संबंधित गूगल मीट का लिंक की सूचना आपसे आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दी जाएगी। आपने अपनी परीक्षा तिथि के समय पर इस गूगल मीट लिंक को ज्वाइन करना है, वहां पर अपनी अटेंडेंस को मार्क करवाना है, अदरवाइज आपको एब्सेंट दिखा दिया जाएगा। एक और आपसे निवेदन है कि परीक्षा के समय पर अपने गूगल मीट ऐप का वेबकैम ऑन रखिए और माइक्रोफोन को ऑफ रखिएगा। परीक्षा उपरांत आपको आंसर शीट को गूगल फॉर्म में अटैच करके सबमिट करना होगा। गूगल फॉर्म के लिंक की सूचना आपको आपके कंसर्न व्हाट्सएप ग्रुप्स में भेज दी जाएगी। प्रिय विद्यार्थियों, इसका अभिप्राय है कि आपके साथ दो लिंक साझे किए जाएंगे।
एक लिंक गूगल मीट के माध्यम से सुपरवाइजर टीचर से कनेक्ट होने के लिए और दूसरा गूगल फॉर्म का लिंक जिसमें आपने संबंधित जानकारी को फिल करना है और आंसर बुक के पीडीएफ को सबमिट करना है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपने किस तरीके से अपने आंसर बुक को स्कैन करना है, जिसके लिए सबसे पहले आप प्ले स्टोर से जाकर एडोब स्कैन नाम की ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, आप जब स्कैन करेंगे, जब आप सर्च करेंगे तो एडोब स्कैन ऐप इस तरीके से है, वो आपको नजर आएगी, आपने उसको इंस्टॉल। जब आप इस ऐप का कैमरा ऑन करेंगे उसके बाद सबसे पहले आपने अपने एडमिट कार्ड को स्कैन करना है। देखिए आप जैसे ही इसके कैमरे को अपने एडमिट कार्ड के ऊपर लेकर जाएंगे, आपको क्लिक करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये उस पेज को कैप्चर कर रहा है ब्लू टिक में। अगर आप सेटिस्फाइड हैं, क्लियर्ड आपने लिया है, तो यहाँ पर आप नीचे कंटिन्यू का बटन है उसको क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपने अपने आंसर शीट के फर्स्ट पेज को स्कैन करना है। आप उस पेज के ऊपर इस कैमरे को लेकर जाइएगा तो ब्लू टिक में इसने कैप्चर कर लिया है, आप इसको कंटिन्यू कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए आपको नज़र आ रहा है कि बॉटम साइड पे दो पेजेस आपके बन चुके हैं। इसी तरीके से आपने अपना फर्स्ट पेज जो एडमिट कार्ड है वो स्कैन करना है, जिसपे आपका लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ रहेगा और सिग्नेचर रहेंगे, और उसके अलावा जो थर्टी पेजेस आपके आंसर बुक के रहेंगे वो आपने उसके बाद स्कैन करके एक ही पीडीएफ फाइल जो है वो बनाकर हमें देनी है। जब आप सेटिस्फाइड हैं इन पेजेस से, क्लियर आई है पिक्चर, देन सबसे पहले ऊपर साइड पर आपको सेव पीडीएफ का ऑप्शन नजर आ रहा है, आप इसको क्लिक करके इन पेजेस का पीडीएफ जो है वो बना लेंगे। पीडीएफ बनाने के बाद देखिए आपको नजर आ रहा है अपलोडिंग, यहाँ पर ये अपलोड हो रही है, फाइल अपलोड हो चुकी है। उसके बाद देखिए मोर ऑप्शन आपको नजर आ रहा है, इसके आगे तीन टेक्स्ट हैं, आप इनको क्लिक करके इसको रीनेम कर सकते हैं। रीनेम अगर आप चाहें तो इसको रोल नंबर से कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं एक रोल नंबर यहाँ पर डाल रही हूँ, आप इस रोल नंबर से चाहें तो यहाँ पर आप अपना सब्जेक्ट नेम भी डाल सकते हैं। आप इससे रीनेम करने के बाद यहाँ पर रीनेम को क्लिक कर दीजिएगा। देखिए आपको ऊपर नजर आ रहा है कि आपकी फाइल इस रोल नंबर और सब्जेक्ट नेम से रीनेम हो गई है। इसके बाद आपने क्या करना है, शेयर, शेयर बटन पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको तीन ऑप्शन नजर आ रहे हैं, share link, email, share a copy. आप शेयर अ कॉपी करिएगा। शेयर अ कॉपी करने के बाद आप इसको अपने ड्राइव में सेव कर लीजिएगा। बेटर रहेगा आप इसको अपने ड्राइव में सेव कर लें। ड्राइव में आपने कहाँ सेव करना है, आप डॉक्यूमेंट्स में सेव कर सकते हैं। यहाँ पर अपर साइड पे आपको टिक का क्लिक नजर आ रहा है, आप इसको क्लिक करिएगा।
क्लिक करने के बाद देखिए नोटिफिकेशन में uploaded one file has been uploaded, कि आपकी एक फाइल जो है वो आपकी ड्राइव में सेव हो चुकी है। अब ये तो था कि आपने किस तरीके से अपनी आंसर बुक को स्कैन करना है और किस तरीके से उसका पीडीएफ जो है वो बनाना है। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि आपने किस तरीके से इसको गूगल फॉर्म के लिंक में अपलोड करके अपने गूगल फॉर्म को सबमिट करना है। जिसके लिए देखिए आपके कॉलेज के कंसर्न व्हाट्सएप ग्रुप में आपके साथ एक गूगल फॉर्म का लिंक जो है वो शेयर किया जाएगा। वो लिंक जो होगा वो कुछ इस तरीके का होगा, जैसे कि B A, B A economics honours and B A English honours first semester का ये गूगल फॉर्म है। इसको मैं आपको फिल करके बताऊंगी और बताऊंगी किस तरीके से आपने उसको अपलोड करना है आंसर बुक। आपके साथ ये जो गूगल फॉर्म का लिंक शेयर किया है आपने इसको टैप करना है। टैप करते ही ओपन विद ऑप्शंस आ गए हैं, आप इसको क्रोम से ओपन कर लीजिएगा। ये देखिए आपका जो गूगल फॉर्म है वो ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद ये इस तरीके का गूगल फॉर्म जो है वो आपके पास आएगा, जिसमें ऊपर S D P G college Panipat का आपको नजर आएगा लोगो भी और कॉलेज का नाम और उसका एड्रेस भी। तो that means ये ऑथेंटिक फॉर्म आपके पास आया है। उसके बाद देखिए ये फॉर्म जो है वो डिज़ाइन किया गया है B A, B A economics honours and B A English honours first semester के लिए। गूगल फॉर्म है for the submission of answer books for the university examination held in March 2021। उसके बाद आपने क्या करना है, जिससे भी रिलेटेड आपसे इंफॉर्मेशन जो भी आपसे मांगी गई है आपने उसको फिल करना है। ईमेल एड्रेस आपसे सबसे पहले पूछा गया है, यहाँ पर मैं देखिए आपको फिल करके दिखा रही हूँ। मैं अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर डाल रही हूँ। आपने इसी तरीके से अपना जो ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पर डालना है। उसके बाद आप नीचे आइएगा, name of the candidate. Name of the candidate में आपने अपना नाम फिल करना है। Then university roll number, आपका जो भी यूनिवर्सिटी रोल नंबर है आपने उसको फिल करना है। Then date of examination drop down menu है, यहाँ पर आपको ये एरो नजर आ रहा है ड्रॉप डाउन में, आपने इसको टिक करना है और जो भी डेट है वो आपने कैलेंडर से चूज कर कर सेट करनी है। Then session of examination drop down menu है, आप इसको टिक करेंगे। यहाँ पर मॉर्निंग एंड इवनिंग दो सेशन आपको दिए हुए हैं। अगर आपका पेपर मॉर्निंग का है आप मॉर्निंग को सेलेक्ट कर लें, अगर इवनिंग का हो तो इवनिंग का सेलेक्ट कर लें। Then paper code as printed in your question paper, आपको जो भी क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा उसके एक्सट्रीम राइट हैंड साइड पर, अपर साइड पर एक डिजिट्स में नंबर्स में मेंशन होता है, जैसे किसी पे जीरो वन होता है, किसी पे वन फोर थ्री, नंबर्स की फॉर्म में अपर साइड पे right hand side question paper पे पेपर कोड मेंशन होता है, वो पेपर कोड देखकर आपने यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद नेम ऑफ द क्लास, ये भी ड्रॉप डाउन है, आप इसको जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नजर आ रहा है B A first semester, B A English honours first semester, B A economics honours first semester. अगर आपका बी ए फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर है तो आप उसको क्लिक कर लें, इंग्लिश ऑनर्स का है आप उसे क्लिक कर लें, इकोनॉमिक्स ऑनर्स का है उसे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद है एग्जाम टाइप।
ये भी ड्रॉप डाउन मेन्यू है, आप इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पर तीन ऑप्शन है कि आप रेगुलर के स्टूडेंट हैं या रीअपियर के स्टूडेंट हैं या ऐसे स्टूडेंट हैं जो पास आउट कॉलेज से हो चुके हैं लेकिन अभी भी उनकी रीअपियर बाकी है। तो आपने अपने अकॉर्डिंगली ऑप्शन को चूज करना है। नॉमेनक्लेचर ऑफ द सब्जेक्ट में, कोर्स में आपने सब्जेक्ट का नाम फिल करना है। जैसे कि मान लीजिए आपका इंग्लिश का पेपर है तो आप यहाँ पर इंग्लिश फिल कर देंगे, मैथमेटिक्स का पेपर है मैथमेटिक्स फिल कर देंगे, हिस्ट्री का पेपर है हिस्ट्री फिल कर देंगे, संस्कृत का है संस्कृत का फिल कर देंगे। उसके बाद आता है attach your answer book in one PDF file with your roll number slip as first page. आपने वही चीज़ ध्यान रखनी है कि सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड होना चाहिए आपकी पीडीएफ स्कैन फाइल के अंदर। अब आप कैसे ऐड करेंगे अपनी आंसर बुक का पीडीएफ, यहाँ पर ये ऐड फाइल आपको ब्लू में नजर आ रहा है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन नजर आ रहे हैं, इसमें आपने सेलेक्ट फाइल फ्रॉम डिवाइस इसके ऊपर क्लिक करना है। नीचे आपको ऑप्शन नजर आ रहे हैं, इसमें से आपने फाइल्स चूज करना है। फाइल्स को चूज करने के बाद आप अपने वन ड्राइव में जाइएगा। वन ड्राइव में जाने के बाद देखिए जहां पर भी आपने अपनी फाइल सेव करी थी आपने उसी ऑप्शंस में जाना है और वहीं से अपनी फाइल जो है वापस से अपलोड करनी है। देखिए हम यहाँ फाइल्स में जाएंगे। फाइल्स में जाने के बाद we will go to documents, जहाँ पर हमने उसे सेव किया था। यहाँ पर देखिए ये फाइल अभी आपने सेव करी थी इस रोल नंबर के नाम से nine seven two eight four five six six seven English के नाम से ये फाइल आपको नज़र आ रही है। आपने सिर्फ इसको क्लिक करना है। क्लिक होते ही देखिए ये फाइल आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगी। देन ये नीचे ब्लू में आपको नज़र आ रहा है अपलोड, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। ये आपका आंसर बुक जो है अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। ये सारे कॉलम्स को फिल करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपने ध्यान देनी है, बॉटम साइड पर ये ग्रीन में आपको सबमिट का बटन नज़र आ रहा है, इसको क्लिक ज़रूर करिएगा। जब आप इसे क्लिक करेंगे तभी आपका ये गूगल फॉर्म जो है वो सबमिट होगा। अब सबसे बड़ी क्वेरी बच्चों की ये भी रहती है, उन्हें कंफ्यूजन रहता है कि हमारा गूगल फॉर्म सबमिट हुआ है या नहीं। तो जैसे ही आप गूगल फॉर्म सबमिट कर देंगे, देखिए नीचे लिखा हुआ आ रहा है your response has been recorded, आपका रिस्पॉन्स जो है वो रिकॉर्ड हो चुका है। दैट मीन्स आपका गूगल फॉर्म सबमिट हो चुका है। धन्यवाद। इसके अलावा आपके मन में कोई भी शंका हो तो बेहिचक अपने टीचर से, एसडीपीजी कॉलेज से कांटेक्ट करिए। On the behalf of entire SDPG College fraternity, wish you all the good luck for the people.